हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में मैं आ गया हूं और यहां पे आप देख सकते हैं वाटर टैंक किस जगह पे रखा हुआ है, काफ़ी कंजस्टेड जगह पे है, यहाँ पे मशीनें वगैरह भी नहीं पहुँच पाएंगी, ठीक है। तो आज इसको हम क्लीनिंग करके दिखाएंगे और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी सामग्री है जो भी हम क्लीनिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये अपना ब्लू स्काई का हार्ड वाटर स्टेन रिमूवल है जो जिसको हम वाटर टैंक क्लीनिंग में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास मशीनें तो हैं, लेकिन देखिए दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पे खोल भी सकते हैं। यदि आप अपने घर का टैंक क्लीन करना चाहते हैं तो इस तरीके से यहाँ पे वॉल लगा होता है, यहाँ पे खोल सकते हैं, ऊपर के वॉल को खोल देंगे, टैंकी बिल्कुल अलग हो जाएगी, ठीक है। इसका वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आप देख सकते हैं। बाकी हमने मशीनें लगा के इसको खाली कर रहे हैं। थोड़ा कंजेस्टेड है जिसकी वजह से मुझे टैंक को यहाँ से उतारना पड़ेगा और पूरी वीडियो प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे टैंक को खोला जाता है। आप देख सकते हैं ये नीचे से खुल गया, ऊपर से एक जो नीचे से पानी आई होती है मोटर से उसको बस खोलना होता है, ठीक है। तो यहाँ नीचे से तो खुल गया, बिल्कुल सिंपल है। तो अभी इसको नीचे उतार कर इसको क्लीनिंग करके आपको पूरा प्रोसेस दिखाएंगे। दोस्तों मैं ये रिकमेंड नहीं करता हूँ कि आप हर टैंक को ऐसे मतलब खोलिए, ठीक है। हमारे पास तो मशीनें हैं और हमारे पास पूरा तजुर्बा है इसको उखाड़ने का, खोलने का। तो आप जैसा कि देख सकते हैं ये हमने टैंक को नीचे ला दिया इस तरीके से, ठीक है। यदि आप घर का टैंक क्लीन करना चाहते हैं तो आप इसको खोल के बहुत ही आसान तरीके से खोल के मतलब कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास तो खैर मशीनें हैं, आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं। और ये हम वैक्यूमिंग का प्रोसेस कर रहे हैं। यदि आप प्रोफेशनल वाटर टैंक क्लीनिंग कैसे होता है ये जानना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे और भी वीडियोज़ को देख सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं आपको आफ्टर क्लीनिंग रिजल्ट भी दिखा देता हूँ, काफ़ी बेहतर रिजल्ट है। और हमारा हर टैंक क्लीनिंग का जो प्रोसेस रहता है काफ़ी आसान रहता है। हम काफ़ी मतलब हमारा तजुर्बा काफ़ी ज़्यादा हो गया है कि इसमें टैंक में कोई भी कमी नहीं निकल पाती। आप देख सकते हैं कैसी कंडीशन थी, वहाँ पे टैंक रखा हुआ था, ठीक है। काफ़ी गंदगी है दोस्तों। वो बता रहे हैं कि कस्टमर कि लगभग दस साल हो गया हमने करीब इसको साफ़ नहीं करा, जब से लगा तब से साफ़ नहीं हुआ। तो इस तरीके से कंडीशन होती है दोस्तों। हाँ तो दोस्तों ये देख सकते हैं जैसा कि हमारे पास पूरा मतलब सेटअप है ये क्लीनिंग करने का। लेकिन दोस्तों यदि आप अपने घर का टैंक क्लीन करना चाहते हैं तो आप इसको मतलब इस तरीके से टैंक वैंक निकाल के कर सकते हैं। बाकी और भी वीडियोज़ हैं, सोफ़ा क्लीनिंग की भी वीडियो है। अगर आप अपने सोफ़े को क्लीन करना चाहते हैं, कैसे सोफ़ा क्लीनिंग होता है, उसका शैम्पू कैसे यूज करना है, शैम्पू वगैरह सारी कुछ मतलब अवेलेबल मैं करा दूंगा। और आफ्टर क्लीनिंग रिजल्ट आप यहाँ देख सकते हैं। अब लिक्विड कैसे इस्तेमाल किया जाता है ये भी आप देख सकते हैं। दोस्तों हमारा तजुर्बा इतना ज़्यादा हो गया है कि हम हर टैंक को एकदम इसी तरीके से क्लीन करते हैं, एकदम परफेक्ट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम लिक्विड इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पर। दोस्तों जिस तरीके से यहाँ पे गंदगी है उसी तरीके से सेम हमारे पाइपों में भी हो जाती है, तो आप पाइपलाइन क्लीनिंग के लिए भी ये लिक्विड सेम इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि ऐसा कालापन हो गया है, तो ऐसा सेम पाइपों में भी हो जाता है जो टोटी तक जाती है पाइपलाइन में, ठीक है। तो अपने पाइपलाइन को क्लीन करने के लिए इस लिक्विड का इस्तेमाल किया जा सकता है और टैंक और पाइपलाइन के लिए ये सेम लिक्विड इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो आप हमारे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नंबर से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप इसको अमेजॉन और क्या बोलते हैं अदर साइट से भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से है और हमने बॉटल में छेद किया। ये हमारा ब्लू स्काई का हार्ड वाटर स्टेन रिमूवल है, ठीक है। आपको कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों ब्लू स्काई ब्रांड में, ठीक है। सेम ब्लू स्काई ही है, ब्लू स्काई।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से केमिकल डालने के बाद आपको मतलब पूरा मिलाना होता है हर कोने कोने तक इस तरीके से। नॉर्मल है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा स्क्रब नहीं करना पड़ता है। इस तरीके से स्क्रब हम करते हैं और हर टैंक को हम खोलते नहीं हैं दोस्तों, ये तो कंजस्टेड था थोड़ा सा, तो इसकी वजह से हमने वहाँ से निकाल के इसको आराम से ऐसे कर रहे हैं।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको बात समझ में आ गई होगी। और एयर पाइप के रास्ते लिक्विड को डाला जाता है, जैसे पाइपलाइन ब्लॉकेज अगर हो गया, टोटी से कम पानी आ रहा है, तो एयर पाइप जो होता है, जो एयर पाइप ऊपर की तरफ निकला होता है, उसी में हमें ये लिक्विड डालना होता है, जिसका वीडियो मैंने चैनल पे बनाया हुआ है। बाकी क्लीनिंग रिजल्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी बेहतर रिजल्ट है। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और चैनल पे जुड़े रहने के लिए आपका धन्यवाद। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिएगा। ये चैनल पे आपको क्लीनिंग मटेरियल मिलेंगे और क्लीनिंग मशीन्स कैसे लेना है, परचेस करना है, जो भी कुछ चीज़ें हैं और पूरा बिजनेस के बारे में पूरी जानकारी दी जाती है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और चलिए चलते हैं आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। सोफे cleaning, kitchen cleaning, home deep cleaning, water tank cleaning, ये सब का बिजनेस और इसमें कैसे क्लीनिंग किया जाता है वो सब जानकारी इस चैनल पे मौजूद रहेगी, तो आप चैनल पे बने रहिए। धन्यवाद।